नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer ICS में, जहां पर मैं मधु पूरी indianpolity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 86 है जो कि बेस्ड है Panchayati Raj and community development. आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर indianpolity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार जरूर देखें, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएं और पॉलिटी क्वेश्चन को सॉल्व करें तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो और आप काफ़ी अच्छे से उन सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएँ। क्योंकि पॉलिटी काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, लेकिन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए ज़रूरी होता है कि आप क्वेश्चंस का निरंतर अभ्यास करते रहें। और इस निरंतर अभ्यास की श्रृंखला में आज हम लोग एक और लेक्चर को ऐड ऑन करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर पसंद आएगा और आप क्वेश्चंस को अच्छे से इंजॉय करते हैं। तो इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, with reference to the consumer dispute redressal at the district level in India, which one of the following statement is not correct? Bharat में जिला स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A, state government can establish more than one district forum in a district if it deems fit. राज्य सरकार यदि उचित समझे तो एक जिले में एक से अधिक जिला फोरम स्थापित कर सकती हैं। B, one of the members of the district forum shall be a woman. जिला फोरम के सदस्यों में से एक महिला होगी। C, the district forum entertain the complaint where the value of goods और services does not exceed rupees 50 lakh. जिला फोरम उन शिकायतों पर विचार करता है जहां वस्तुओं या सेवाओं का मूल्य 50 लाख रुपए से अधिक नहीं है। D, a complaint in relation to any goods sold और any service provided may be filed with a district forum by the state government as a representative of the interest of the consumer in general. बेचे गए किसी भी सामान या प्रदान की गई किसी भी सेवा के संबंध में शिकायत राज्य सरकार द्वारा सामान्य रूप से उपभोक्ताओं के हित के प्रतिनिधि के रूप में जिला फोरम में दायर की जा सकती है। तो आपको बताना है कि भारत सरकार में जिला स्तर पर उपभोक्ता विवाद निवारण के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी देखिए, the district forum entertain the complaint where the value of goods और services does not exceed rupees 50 lakhs. तो ये गलत स्टेटमेंट है कि जिला फोरम उन शिकायतों पर विचार करता है जहां वस्तुओं या सेवाओं का मूल्य 50 लाख रुपए से अधिक नहीं है। तो ये गलत स्टेटमेंट है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number two, which of the following states does not have any Panchayati Raj institution? निम्नलिखित में से किस राज्य में कोई पंचायती राज संस्था नहीं है? A Assam, B Kerala, C Nagaland, D Tripura. तो किन किन से राज्यों में पंचायती राज नहीं है? मिजोरम में, नागालैंड में और मेघालय में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option C Nagaland. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number three, in which of the following group of the state PESA PESA Panchayat Extension to Schedule Areas Act 1996 is not enforceable? निम्नलिखित में से किस राज्य समूह में पेसा अनुसूचित क्षेत्र तक विस्तार अधिनियम 1996 लागू नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A Rajasthan, Telangana, Maharashtra, B Andhra Pradesh, Jharkhand, Orissa, C Assam, Meghalaya, Tamil Nadu, D Himachal Pradesh, Gujarat, Chhattisgarh. तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C Assam, Meghalaya, Tamil Nadu. C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, at the national level which ministry is the nodal agency to ensure effective implementation of the scheduled tribes and other traditional forest dwellers Recognition of Forest Right Act 2006? राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा मंत्रालय अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी वन अधिकार की मान्यता अधिनियम 2006 के प्रभावी कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए नोडल एजेंसी है? आपके ऑप्शन हैं A Ministry of Environment Forest and Climate Change, B Ministry of Panchayati Raj, C Ministry of Rural Development, D Ministry of Tribal Affair. चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D Ministry of Tribal Affair. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, which one of the following criteria for deciding an urban area according to census of India is not correct? All places with. Bharat की जनगणना के अनुसार शहरी क्षेत्र तय करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड सही नहीं है सभी स्थानों के साथ? ए इधर अ म्यूनिसिपैलिटी और कॉरपोरेशन और कैंटोनमेंट और notified town area committee, या तो एक नगर पालिका या नगर निगम या छावनी या अधिसूचित टाउन एरिया समिति। B a minimum population of five thousand, five thousand की न्यूनतम जनसंख्या। C at least sixty percent of the male population engaged in nano agriculture pursuits, कम से कम साठ प्रतिशत पुरुष आबादी गैर कृषि कार्यों में लगी हुई है। D a density of population of at least four hundred percent per square kilometre, प्रति वर्ग किलोमीटर कम से कम चार सौ व्यक्तियों की जनसंख्या घनत्व। तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C at least sixty percent of the male population engaged in nano agriculture pursuits. C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, who among the following is the competent authority to notify the territorial region of a municipality in state? राज्य में किसी नगर पालिका के प्रादेशिक क्षेत्र को अधिसूचित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सक्षम प्राधिकारी है? A president of India, B governor of the state concern, C chief minister of the state concern, D state legislature. तो छठे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B governor of the state concern, संबंधित राज्य के राज्यपाल। B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, who notify the alteration in limit of block and zila panchayat? Block और जिला पंचायत की सीमा में परिवर्तन को कौन अधिसूचित करता है? A governor, B state election commission, C divisional commissioner, D collector and district returning officer, E none of the above. तो सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A governor. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, consider the following statement. In India a metropolitan planning committee first is constituted under the provision of the Constitution of India. Second, prepare the draft development plans for the metropolitan area. Third, has the sole responsibility for implementing government sponsored scheme in the metropolitan area. Which of the statement given above is are correct? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत में एक महानगरीय योजना समिति पहला भारत के संविधान के प्रावधानों के तहत गठित किया गया है। दूसरा, महानगरीय क्षेत्र के लिए विकास योजनाओं का मसौदा तैयार करता है। तीसरा, महानगरीय क्षेत्र में सरकार प्रायोजित योजनाओं को लागू करने की एकमात्र जिम्मेदारी है। तो ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताता, बताना है।
तो इसमें जो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि it's constituted under the provision of the constitution of India, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि prepare the draft development plan for the metropolitan area, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Has the sole responsibility for implementing government sponsored scheme in the metropolitan area, ये गलत स्टेटमेंट है। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट इसमें सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A one and two only. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, which one of the following pair is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? सिटी टाउन एक तरफ दिया हुआ है, दूसरी तरफ लोकल अथॉरिटी लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद और काकोरी। ठीक है, तो इसको अगर हम मिलाते हैं तो कैसे होगा? देखो गाजियाबाद में क्या है? म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है। ठीक है, लखनऊ में क्या है? म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के साथ कैंटोनमेंट बोर्ड है। काकोरी में क्या है? नगर पंचायत। ठीक है, तो अगर इसका अगर हम मिलान करते हैं, जोड़ा सही सुमेलित नहीं हुआ, कौन सा जोड़ा इसमें सुमेलित नहीं होगा बताओ? लखनऊ में कैंटोनमेंट बोर्ड है ही, कानपुर में नगर निगम है, ठीक है, कानपुर में नगर निगम है, काकोरी में नगर पंचायत है, तो गलत कौन सा हुआ? ऑप्शन सी गाजियाबाद। ठीक है, गाजियाबाद क्या है? इसमें म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, तो C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, the tenure of every panchayat in India is five year from. Bharat में प्रत्येक पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, कब से, ये आपको बताना है। पहला, the scheduled date of its first meeting, B the date of notification of election, C the date of declaration of election result, D the date of oath of office by member. दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A the scheduled date of its first meeting, A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, election was held on twenty January two thousand fourteen for a gram panchayat. Its first meeting was called on tenth February two thousand fourteen. Thereafter, Gram Panchayat was dissolved on 28th February 2016. Election was held on 15th May 2016 for new Gram Panchayat and for its first meeting was called on 25th May 2016. What shall be tenure of the new constituted Gram Panchayat? Question क्या करें, ग्राम पंचायत के लिए 20 फरवरी 2014 को चुनाव हुआ। इसकी पहली बैठक 10 फरवरी 2014 को बुलाई गई। इसके बाद 20 फरवरी 2016 को ग्राम पंचायत को भंग कर दिया गया। नई ग्राम पंचायत के लिए 15 मई 2016 को चुनाव हुआ था और इसकी पहली बैठक 25 मई 2016 को बुलाई गई। तो क्या होगा नवगठित ग्राम पंचायत का कार्यकाल? तो आपको बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन B tenth February 2019। ठीक है, tenth February 2019, B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, which of the following is not correct with respect to the composition of panchayat? Panchayat की संरचना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? A the legislature of a state may by law make provision with respect to the composition of panchayat. किसी राज्य का विधानमंडल कानून द्वारा पंचायत की संरचना के संबंध में प्रावधान कर सकता है। B a Gram Sabha shall exercise its power at the village level. एक ग्राम सभा ग्राम स्तर पर अपनी शक्तियों का प्रयोग करेगी। C each state will constitute panchayat at the village, intermediate and district level. प्रत्येक राज्य ग्राम, मध्यवर्ती और जिला स्तर पर पंचायत का गठन करेगा। D panchayat at the intermediate level shall not be constituted in a state having a population not exceeding 20 lakhs. 20 लाख से अधिक आबादी वाले राज्य में मध्यवर्ती स्तर पर पंचायत का गठन नहीं किया जाएगा। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C, each state will constitute panchayat at the village, intermediate and district level. C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13, what is not legal? क्या कानूनी नहीं है? A an MLA who is ex officio member of Janpad Panchayat can nominate representative to participate in the meeting. एक विधायक जो जनपद पंचायत का पदेन सदस्य है, बैठक में भाग लेने के लिए प्रतिनिधि को नामांकित कर सकता है। B a member of Lok Sabha who is ex officio member of Zila Panchayat can nominate representative to participate in the meeting. Lok Sabha का सदस्य जो जिला पंचायत का पदेन सदस्य है, बैठक में भाग लेने के लिए प्रतिनिधि को नामांकित कर सकता है। C a member of Rajya Sabha who is ex officio member of Zila Panchayat can nominate representative to participate in the meeting. Rajya Sabha का एक सदस्य जो जिला पंचायत का पदेन सदस्य है, बैठक में भाग लेने के लिए प्रतिनिधि को नामित कर सकता है। D a women sarpanch can nominate her husband to participate in the meeting of Gram Panchayat and Janpad Panchayat. Gram Panchayat एवं जनपद पंचायत की बैठक में भाग लेने के लिए महिला सरपंच अपने पति को नामांकित कर सकती है। तो इसमें से क्या कानूनी नहीं है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D, a women sarpanch can nominate her husband to participate in the meeting of Gram Panchayat and Janpad Panchayat. ये गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D is the right answer.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, the member of panchayat samiti are. Panchayat samiti के सदस्य हैं A directly elected by the public, B elected by the members of panchayat, C nominated by district magistrate, D recruited on the basis of open competition. Fourteenth question का आंसर क्या हो जाएगा? Option A directly elected by the public, जनता द्वारा सीधे निर्वाचित। A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, for election to the panchayat the state election commissioner will be appointed by. Panchayat के चुनाव के लिए राज्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? आपके ऑप्शन हैं A the chief election commissioner of India, B president of India, C governor of the state, D none of the above. तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C governor of the state, राज्य के राज्यपाल। C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, under which article the state election commission operate the election of urban bodies. राज्य निर्वाचन आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत शहरी निकायों के चुनाव का संचालन करता है? A 243 K, B 243 L, C 243 M, D 243 N. सोलहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A 243 K. A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, the members of the panchayat samiti are. Panchayat samiti के सदस्य हैं A nominated by the block development officer, B nominated by the chairman of zila panchayat, C directly elected by the people, D indirectly elected by the member of the village panchayat. सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C directly elected by the people, लोगों द्वारा सीधे निर्वाचित। C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, in Panchayati Raj system the panchayat samiti is constituted at the. Panchayati Raj व्यवस्था में पंचायत समिति का गठन होता है। A village level, B block level, C district level, D state level. Eighteenth question का आंसर क्या हो जाएगा? Option B block level.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, chairman of a zila panchayat in Uttar Pradesh is elected first directly by persons whose name appear in electoral rolls of the Kshetra Panchayat, 2 by the members of Zila Panchayat from among themselves, 3 by the SCs and ST members of the Zila Panchayat from among themselves if reserved for them, 4 the members of Zila Panchayat belonging to backward classes from among themselves if reserved for them. Select the correct answer using the code given below. उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? पहला, सीधे उन व्यक्तियों द्वारा जिनके नाम क्षेत्र पंचायतों की मतदाता सूची में दिखाई देते हैं। दूसरा, जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा अपने में से। तीसरा, जिला पंचायत के अनुसूचित जाति जनजाति सदस्यों द्वारा अपने में से यदि उनके लिए आरक्षित हैं। चौथा, पिछड़ा वर्ग के जिला पंचायत सदस्य अपने में से यदि उनके लिए आरक्षित हैं। तो नीचे दिए कोड का उपयोग करके आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। तो नाइनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा ये आपको आप बताइए कौन सा हो कि जिला उत्तर प्रदेश के जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव कैसे होता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा जो अपने में से चुने जाते हैं। तो टू ओनली, इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी टू ओनली। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20, अब panchayat samiti at the block level is. Block स्तर पर एक चम-, पंचायत समिति है। A an advisory body, B an administrative authority, C an advisory committee, D a supervisory authority. इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B an administrative authority. B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, the chairman of a municipality in UP is elected first by all the adults living in the respective municipal area, 2 by all the voters included in the electoral list of the respective municipal area, third by the elected members of the municipalities, 4 from among the electoral of wards of the respective municipal area. Select the correct answer using the code given below. 21 का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यूपी में एक नगर पालिका का अध्यक्ष निर्वाचित किया जाता है। पहला, संबंधित नगर पालिका क्षेत्र में रहने वाले सभी वयस्कों द्वारा। दूसरा, संबंधित नगर पालिका क्षेत्र के निर्वाचक सूची में शामिल सभी मतदाताओं द्वारा। तीसरा, नगर पालिका के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। चौथा, संबंधित नगर पालिका क्षेत्र के वार्डों के निर्वाचकों में से। तो नीचे दिए कोड का उपयोग करके आपको बताना है 21वें क्वेश्चन का आंसर। तो क्या क्या कौन कौन सा है, चेयरमैन कैसे चुना जाता है जो म्यूनिसिपैलिटीज़ का, तो इसका आंसर क्या, देखिए दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि by all the voters included in the electoral list of the respective municipal area, ये तो बिल्कुल सही है। और चौथा क्या है, from among the electorals of ward of the respective municipal area, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दूसरा और चौथा। तो दूसरा और चौथा किसमें है, ऑप्शन सी में है। तो इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option C, C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, in which article provision for superintendence direction and control to the conduct of all election to the municipalities in Chhattisgarh. Chhattisgarh में नगर पालिकाओं के सभी चुनाव के संचालन के लिए अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? आपके ऑप्शन है ए आर्टिकल 243 के, आर्टिकल 243 के, आर्टिकल 241 आई, नन ऑफ दीज। थोड़ा सा यहाँ पे प्रिंटिंग गलत हो गई है तो वो के है, ठीक है, और आई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आर्टिकल 243 के, ठीक है, B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, who among the following are eligible to benefit from the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act? निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम से लाभ पाने के पात्र हैं? आपके ऑप्शन हैं A adult members of only the scheduled caste and scheduled tribe household, केवल अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के परिवारों के वयस्क सदस्य। B adult members of below poverty line BPL household, गरीबी रेखा के नीचे बीपीएल परिवारों के वयस्क सदस्य। C adult members of household of all backward community, सभी पिछड़े समुदायों के घरों के वयस्क सदस्य। D adult members of any household, किसी भी घर के वयस्क सदस्य। तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option D adult members of any household, D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, which of the following bears the responsibility of planning, execution and implementation of MNREGA scheme? निम्नलिखित में से कौन मनरेगा योजनाओं की योजना, कार्यान्वयन और कार्यान्वयन की जिम्मेदारी वहन करता है? ए ग्राम सभा, बी ग्राम panchayat, C state government, D DRDA. इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी ग्राम पंचायत। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 25, who amongst the following is a land record officer? निम्नलिखित में से कौन भूमि अभिलेख अधिकारी है? ए पटवारी, बी लंबरदार, सी जमींदार, डी जेलदार, E none of the above या more than one of the above. Then fifth question का आंसर क्या हो जाएगा? Option A patwari. A is the right answer. तो आज हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज़ अच्छी लग रही है प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल KarmVeer(ICS) को। साथ ही साथ अपने सुझाव सेक्शंस को भी कमेंट कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, जिससे कि हम और भी बेहतर और क्वालिटी लेक्चर्स आप सभी के लिए ला सकें। Thank you, thank you for watching.